हेलो गाइज, नमस्कार। It's me chef Monty once again. Guys, आज का टॉपिक जो है हमारा अगेन Chef से रिलेटेड है और गाइज इस सीरीज़ में हम लोग कवर करेंगे Commies से लेकर असिस्टेंट शू Chef तक Job responsibilities. I think ये वीडियो में हम लोग सिर्फ Commies कवर करेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में इसके 2-3 सीरीज़ आने वाली है बैक टू बैक, तो आपको सब कुछ सीखने को मिलेगा बेसिक से लेकर टॉप तक। सो गाइज, मेरा मेन फोकस है अभी जो कि मेरे व्यूअर्स भी हैं और जो कि मेरा व्यूअर्स का जो एज ग्रुप है वो काफ़ी यंग है, 18 से 30 साल। 18 से 30 साल के लोग मोस्टली मेरी वीडियोस देखते हैं। तो रिगार्डिंग that अभी सब लोग बिगिनिंग लेवल पे हैं, बोलने का मतलब ये
To learn anything else about 5-star food preparation with the 5-star chefs, so subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else.
है। तो ऐसे में जो लोग डायरेक्टली कॉलेज से आ रहे हैं या फिर जिनके पास थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है और वो आगे ज़िंदगी में आगे कुछ और अच्छी प्रॉपर्टीज़ में जाने की सोच रहे हैं, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक मैं बनाने वाला हूँ गाइज। आज की डेट में रिसेंट होटल इंडस्ट्री के अंदर कुकिंग सब कुछ नहीं है, कुकिंग के अलावा भी बहुत कुछ सीखना पड़ता है। सबसे मेन चीज़ है गाइज, आप थोड़ा सा हाइजीन को सीख, किचन में आने से पहले आपको स्पेशली हाइजीन के बारे में पढ़ के आना चाहिए और हाइजीन प्रैक्टिस करके आना चाहिए। हैसप के बारे में थोड़ा आपको सीखना चाहिए। हैसप मोस्टली लोगों को पता नहीं होगा तो प्लीज़ एक बार पढ़ लीजिए। हैसप जो होता है hazard analysis of critical control point, तो इसके बारे में किचन में आने से पहले आपको सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। The reason is आज की डेट में हाइजीन स्टैंडर्ड बहुत हाई लेवल पे फॉलो हो रहा है हर किचन में, और स्पेशली पैंडेमिक में तो पूछिए मत, बहुत सारे छोटे छोटे स्मॉल स्टेप लेने पड़ रहे हैं हाइजीन के लिए। तो इसके लिए कुकिंग से ज़्यादा आपको हाइजीन पे मेंटेन रखना पड़ेगा। एक हाथ धोने का तरीका तक आना चाहिए आपको। स्पेशली मैं यहाँ पे जो आज टॉपिक कवर कर रहा हूँ कॉमी थर्ड, कॉमी 2 के लिए कवर कर रहा हूँ और कॉमी 1 भी इस पर ध्यान दे सकते हैं। हाइजीन के बारे में पढ़ के आइए अगर आप इंडिया से दुबई में आ रहे हैं। कॉमी थर्ड के लिए बेसिकली कॉमी 3 के लिए एक 5 स्टार होटल में आने के लिए बेसिकली दुबई में तो कोई ट्रायल नहीं मांगते। अगर आप इंडिया से आ रहे हो तो आपको कोई भी ट्रायल नहीं देना पड़ेगा। सिर्फ अपना कम्युनिकेशन स्किल थोड़ा अच्छा बनाना है और आपको क्विक लर्नर होना चाहिए और हाइजीन का आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। ये कॉमर्स लेवल में आप चीज़ गांठ बांध लो, नोटिस कर लो, इसको अच्छे से लिख लो। हैसप के बारे में आपको बहुत डिटेल्स में जानना ज़रूरी है, ग्रूमिंग स्टैंडर्ड के बारे में जानना ज़रूरी है, पर्सनल हाइजीन के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। ये सब बेसिक चीज़ों का अगर ध्यान रखते हो तो आप कॉमी, अगर आपके पास डिप्लोमा या फिर डिग्री या फिर थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस भी है तो भी आप कॉमी थर्ड के लिए एलिजिबल हो जाते हो।
गाइज आज की डेट में सबसे इजी जॉब के लिए गल्फ कंट्रीज़ में अच्छा है, सिक्योर है, सेफ है, और आप डेफिनेटली इंडिया में तो अभी जॉब का प्रॉब्लम चल रहा है तो आप डेफिनेटली इन कंट्रीज़ में ट्राई कर सकते हैं, बट यहाँ पे हाइजीन का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखा जाता है। तो गाइज हाइजीन के साथ साथ आपको कॉमी 3 के लिए बेसिक चॉपिंग्स आना चाहिए, बेसिक थोड़ा बहुत कटिंग आना चाहिए। अगर आपने ट्रेनिंग करी है आपको थोड़ा बहुत कटिंग आता है, थोड़ा बहुत वेजिटेबल्स के नाम पता है, बेसिक जो फूड होता है उसके सिर्फ नाम बोल रहा हूँ मैं, जैसे पास्ताज हो गए, राइस हो गया, इसको पास्ता बोलते हैं, इसको राइस बोलते हैं, ये ब्रोकली है, ये जुकीनी है, ग्रीन जुकीनी, बेल पेपर, ये इंग्लिश वेजिटेबल्स के नाम आपको याद करने हैं और बेसिक सैलड्स के नाम आपको याद रखने हैं, लेट्यूस के नाम हो गए, वेजिटेबल्स के नाम हो गए। अगर आप इनके साथ साथ थोड़ा हाइजीन का ध्यान रखते हो तो आप डेफिनेटली कॉमी थर्ड के लिए एलिजिबल हो जाते हो और मेरे हिसाब से कॉमी थर्ड के लिए it's good enough knowledge. Commis third वालों के लिए क्लियर हो गया। मैंने जैसे बोला वो इंडिया से अगर यहाँ पे आते हैं तो उनको ट्रायल देने का कोई ज़रूरत नहीं होता, कोई भी होटल नहीं मांगता। Now one for commis 2। बहुत सारी जगह अगर आप दुबई में हो और दुबई से किसी दूसरे होटल में जा रहे हो तो यहाँ शिफ्ट ट्रायल का ट्रेंड चला है। शिफ्ट ट्रायल मीन्स आपको किसी भी होटल में उनके साथ काम करने जाना है, बेसिकली कोई ट्रायल नहीं देना है, बट आपको उनके साथ काम करना है, 8 घंटे 10 घंटे जो भी बोलेंगे वो उस हिसाब से काम करना है। तो वो तुम्हारा एक्टिविटी देखेंगे, उसमें तुम्हारा हाइजीन देखेंगे, तुम हाइजीन स्टैंडर्ड फॉलो कर रहे हो। फॉर एग्जांपल वेजिटेबल के लिए green chopping board with green knife use कर रहे हो, मीट के लिए आप red chopping board red knife use कर रहे हो, फिश के लिए ब्लू यूज़ कर रहे हो, पोल्ट्रीज के लिए येलो यूज़ कर रहे हो। तो ये हाइजीन स्टैंडर्ड आपको थोड़ा पढ़ लीजिए, ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड आपको गूगल पे मिल जाएगा। हर होटल का थोड़ा कुकिंग के लिए डिफरेंट होता है। फॉर एग्जांपल हमारे होटल में कुकिंग के लिए हम लोग वाइट चॉपिंग बोर्ड में कुकिंग का काटते हैं और चीज़ वगैरह भी वाइट चॉपिंग बोर्ड में काटते हैं। तो बहुत सारी जगह कुकिंग रेडी टू गो जो फूड होता है, जो रेडी टू गो फूड होता है, वो ब्राउन चॉपिंग बोर्ड में काटा जाता है। बहुत सारी जगह ब्राउन चॉपिंग बोर्ड पोर्क के लिए यूज किया जाता है। तो गाइस कॉमी 2 को क्या करना है, hygiene standard again, chopping boards, gloves, hand washing, again आपको फिर से बेसिक नॉलेज तो होना ही चाहिए कटिंग का, आपका कटिंग अच्छा होना चाहिए, थोड़ा स्पीड होनी चाहिए कटिंग में, और थोड़ा बहुत फूड के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इतना कॉमी 2 के लिए गुड इनफ हो जाता है। बट आज के डेट में कॉमी 2 भी इतना एडवांस लेवल का, आज की डेट में मैंने देखा है बहुत सारे कॉमी 2 इतना एडवांस लेवल का काम कर लेते हैं कि वो ऑलरेडी डेमी Chef के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि कॉमी 2 भी अच्छा काम कर लेते हैं, तो कॉमी 2 बहुत सारी बारी ऑर्डर भी बना लेते हैं। तो मतलब क्विक लर्नर होना चाहिए और फूड का जो कैचिंग पावर है वो थोड़ा तुम्हारा अच्छा होना चाहिए। दूसरी चीज़ Chef के साथ जो कम्युनिकेशन होता है वो बहुत क्लियर होनी चाहिए तुम्हारी। ये कॉमी 2 के लिए बहुत ज़रूरी है।
कॉमी 2 को बेसिकली आपको भी ट्रायल देने का ज़रूरत नहीं है। अगर आप इंडिया से आ रहे हो दुबई में या फिर किसी भी कंट्री में जा रहे हो, अगर दुबई टू दुबई जा रहे हो या इंडिया टू इंडिया जा रहे हो, then in this situation I think आपको ट्रायल देने, इंडिया में ट्रायल मांगते हैं शायद कॉमी 2 के लिए, बट आपको एक पास्ता देना है, एक सूप देना है और एक कोई भी ज़्यादा से ज़्यादा 2 कोर्स या 3 कोर्स देंगे आप, तो it's a good enough for commis 2। Now move on commis 1 guys. Commis 1 का जो Job Responsibilities होता है, बेसिकली कॉमी 1 को स्ट्रांगली कम्युनिकेट करना चाहिए अपने डेमी Chef पार्टी के साथ। जो डेमी Chef उनको टास्क देता है उसको टास्क में उनको पूरा कर, जो डेमी Chef उनको टास्क देता है या काम देता है वो काम को उनको अच्छे से करना चाहिए, वो काम को केयरफुली लिखना चाहिए, वो एलिजिबिलिटी होनी चाहिए एक कॉमी 1 में। कॉमी 1 गाइस बहुत सारी बारी सेक्शन हैंडल करना पड़ता है, क्योंकि जब Chef डी पार्टी या डेमी Chef सेक्शन में नहीं रहते तो in this situation commis 1 he order वगैरह बना लेते हैं। तो यहाँ पे कैसा होता है, एक बड़े 5 स्टार होटल में सेक्शन होते हैं, जैसे कि ये पास्ता सेक्शन है, ये फ्रायर सेक्शन है, आपका ग्रिल सेक्शन है, मीट सेक्शन है, फिश सेक्शन है। तो ऐसा सेक्शन होता है। ऐसा नहीं है आपको सब कुछ पता होना चाहिए, बट जिस सेक्शन में आप काम कर रहे हो, जिस पर्टिकुलर सेक्शन में आप काम कर रहे हो, उस पर्टिकुलर सेक्शन के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। वेल, ये जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी, अगर आप जॉब ढूंढ रहे हो फॉर कॉमी 1 तो इन this situation आपको ट्रायल देना पड़ेगा। और कॉमी 1 के लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको कम से कम 3 कोर्स मेन्यू देना ही चाहिए। और 3 कोर्स मेन्यू में आपको ध्यान रखना चाहिए कलर कॉम्बिनेशन का, और ऐसा नहीं कि आपने 3 कोर्स नॉन वेज ही दे दिया या 3 कोर्स वेज ही दे दिया, उसमें कॉम्बिनेशन होना ज़रूरी है। आपका एक स्टार्टर, सूप और जो आपका मेन कोर्स आएगा उसको भी आपको उस हिसाब अकॉर्डिंगली प्लान करने हैं। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आपको बहुत रॉकेट साइंस चाहिए कॉमी 1। ये है कॉमी 1 का responsibilities guys and food trial. Definitely commis 1 has to go through the food trial. And Dubai में अगर हो तो बहुत सारी जगह पे आपको फूड ट्रायल नहीं मांगते हैं, आपको शिफ्ट ट्रायल के लिए बुलाते हैं। जैसे मैंने बोला आजकल ट्रेंड आया है शिफ्ट ट्रायल का, तो बड़े बड़े रेस्टोरेंट में भी लोग बोलते हैं ओके, जैसे बोलते हैं कि हाँ जी आप एक दिन आ जाइए हमारे साथ काम करो। जैसे कि आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं, इंटरव्यू होने के बाद Chef बोल देता है कि ठीक है आप एक काम करो हमारे साथ एक दिन आप काम कर लीजिए and then will see and will update you. तो ऐसा होता है। तो कॉमी 1 का आपका पता चल गया गाइज, इसमें आपको I hope कोई डाउट नहीं होना चाहिए। एक चीज़ मैं बोल देता हूँ गाइज, अभी भी 70% लोग ऐसे हैं जो वीडियो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। सो गाइज आपको क्या करना है, प्लीज़ सब्सक्राइब फ्री में हो रहा है तो आपको सब्सक्राइब करो, क्योंकि आपके नॉलेज की वीडियो मिलती है इसमें। तो अगर आपको अच्छा लगता है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करो यार, अगर अच्छा नहीं लगता तो अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दो थ्रू कमेंट। और अगर मुझसे कुछ छूट जाता है या फिर रह जाता है मैं, तो प्लीज़ मुझे बताइए, मैं उसको करेक्ट कर सकता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अपने नेक्स्ट एपिसोड में उसको करेक्ट कर सकता हूँ।
तो गाइज बेसिकली ये थे कॉमीज का जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी। गाइज थोड़ा छोटे छोटे टिप्स आप लोगों के लिए। तो मैंने जैसे कि मेरे हर वीडियो में मेरा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में रहता है, आपको फिर भी कुछ डाउट है तो मेरे को व्हाट्सअप कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। एंड यार मिलते हैं इंस्टाग्राम पे, फॉलो कर लीजिए आप Dhanbeermonty नाम से, आपको हैंडल दिख रहा होगा। एंड चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक्स करो यार। Stay safe guide, love and peace from Dubai.